Hello guys, welcome back to a new video और आज की वीडियो के अंदर आपने जैसा की thumbnail के अंदर दीखा देट किस तरीके से आज हम अपनी GTCNDRYAS Android के अंदर Franklin और Michael के Realistic House को Aid करने वाले हैं और वो भी बहुत इजी मेथड से और किस तरीके से Aid करोगे और कौन सी location होगी जहां पर आपको जाना होगा और जहां पर आपको जो है House देखने के लिए मिलेंगे ठीक है तो वो जो चीज़े हैं आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ आपको कहां पर जाना है और क्या क्या करना है किस तरीके से आपको जो है अपने GTA 5 के अपने GTA 5 के मैप के अंदर तो वो जो चीज़े हैं सब के सब आज की इस वीडियो में ही मैं आपको बताने वाला हूँ बहुत ज़्यादा रियलास्टिक यह होने वाला है बहुत ज़्यादा अमेजिंग वीडियो यह आज की आपके लिए होने वाली है और बहुत अमेजिंग लगने वाला है काफी मैनस से मैंने चीज़ फाइंड आउट करी है सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के लिए जो की ये चीज़ experience करोगे कॉस बहुत ज़्यादा amazing लगने वाला है और बहुत ज़्यादा अच्छी feeling आपको देने वाला है प्लस यार थोड़ा बोश्योप भी कर लेना अपने friends के सामने क्योंकि यार ये ज़्याद जीज़ है ये फिल्कुछ GTA 5 का experience आपको provide करने वाली है तो किस तरीके से करेगी क्या करना होगा तो मैं आपको बताता हूँ चलते हैं वीडियो के और let's go to the video तो जैसा कि यहाँ पे अभी आप gameplay जो देख पा रहे हो ठीक है ये gameplay है मेरे GTA 5 के graphics mode पे का जो मैंने आज से कुछ दिन पहले ही upload किया है और आपने notice किया होगा देट इस वाले graphic mode पे के अंदर आपको मैंने gameplay के अंदर Franklin का और Michael का house आपे बताया था देट किस तरीके से यहाँ पे यह जो house है वो लगते है ठीक है माइकल के house की location ही नहीं बताई जी आम location बताना ही भूल गया उस वीडियो के अंदर और बाद में मेरे को regret हुआ that मेरे को location बतानी चाहिए थी फिर मैंने सोचा that मेरे को इसके उपर एक separate video बनानी चाहिए जिसमें आपको बताना चाहिए that किस तरीके से आपको कहा पे जाना है आपको इस वीडियो में location देने वाला हूँ मेप की location बताने वाला हूँ that आपको कहा पे जाना है और कहा पे आपको जो है फ्रेंक लिक और माइकल का house देखने के लिए मिलेगा ठीक है तो आपको करना कुछ नहीं है आपको modpack डाउनलोड करना है एक सीधा modpack डाउनलोड करना है और कुछ नहीं करना है पुरा GTA 5 का modpack है और उस modpack का जो link है मैंने description में आपको provide कर दिया है वाह से जाके आप पहले modpack को डाउनलोड कर लो वीडियो का link मिल जाएगा basically जो वीडियो में अपलोड करी थी ठीक है उस वीडियो पे जाके आप modpack को डाउनलोड कर लेना और एको link मिलेगा जिसमें आपको जो है दो images देखने के लिए मिलेगी एक होगी आपके Michael के house की और एक होगी आपके Franklin के house की और अब जिसा कि आप देख सकते हो कि अपनी screen के उपर आपको दो images या पर देखने के लिए मिल रही है एक है आपके Franklin के house की और एक है आपकी Michael के house की ठीक है इन दोनों की location में आपको map के images के तुरू बढ़ा दिये और अगर आप वीडियो में अच्छे से नहीं देख पा रहे हो तो मैंने इन दोनों images का download link भी description में दे दिया है जहाँ पे आप जाकर के इन दोनों images को एक zip file में download कर सकते हो एक link मिल जाएगा particular उस पे आप जाकर सब्सक्राइब करना मत बूलो क्योंकि वह बहुत important है मेरे लिए and thank you so much for watching this video मैं मिलता हूँ next video मैं आपके किसी अच्छे graphic mod पर या किसी अच्छे वीडियो के साथ और आपका के suggestion है that मुझे next video कौनसे mod के उपर upload करनी चाहिए तो मुझे comment में बताना मत पूलना and मैं मिलता हूँ next video में thanks for watching हुआ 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 है